powerpoint की इस वीडियो में आज हम जानेंगे slide number के बारे में। जब आप slide number के इस आइकन पे क्लिक करोगे तो हमारे पास हेडर फुटर की ही विंडो ओपन हो जाती है। इसके अलावा जब आप डेट एंड टाइम पे क्लिक करते हो तब भी हमारे पास यही विंडो ओपन होती है। तो देखिए यहाँ पर मैं slide number के इस आइकन पे क्लिक कर रहा हूँ। अब इसमें हमें काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, slide और नोट्स और हैंडआउट। ऑलरेडी मैंने हेडर फुटर की वीडियो में कम्प्लीटली सभी कुछ बता रखे, सभी ऑप्शन को बता रखा है डिटेल में। इसके अलावा डेट एंड टाइम में भी मैंने इन ऑप्शन को बता रखा है। तो देखिए slide number के लिए हमें यहाँ पर एक चेक बॉक्स मिल जाता है। जब आप इस चेक बॉक्स को चेक करोगे तो यहाँ पर प्रीव्यू में जो ये लास्ट, ये जो थर्ड बॉक्स है, ये हमारा ब्लैक कलर से फिल हो जाता है। इसके बाद देखिए यहाँ पर जब आप अप्लाई पे क्लिक करोगे तो जैसे कि ये जो करंट slide है सिर्फ इसी slide पर आपका नंबर शो करेगा, slide का नंबर। लेकिन अगर आप अप्लाई टू ऑल पे क्लिक करोगे तो आपके पास जितनी भी slide होगी सभी slide में वो slide number शो करेगा। जैसे मैं अभी अप्लाई पे क्लिक कर रहा हूँ तो देखिए यहाँ पर slide का जो नंबर है वन शो हो रहा है। इसके अलावा जो सेकंड slide है यहाँ पर नंबर शो नहीं हो रहा और थर्ड slide पे भी नंबर शो नहीं हो रहा। लेकिन यहाँ पर देखिए मैं फिर से slide number पे क्लिक कर रहा हूँ और अब मैं अप्लाई टू ऑल पे क्लिक करूँगा तो देखिए अब जो नंबर है slide का वो सभी slide पे शो होगा। तो यहाँ पर देखिए वन शो हो रहा है, बॉटम राइट साइड में देखिए। इसके बाद देखिए यहाँ पर भी बॉटम राइट साइड में slide number टू आ रहा है और slide number थ्री में यहाँ पर देखिए बॉटम राइट साइड में slide number थ्री आ रहा है। तो इस तरीके से आप slide number में जाके अपने slide का नंबर दे सकते हो। अगर आपको slide number नहीं देना तो आप इसको अनचेक कर दीजिए और अप्लाई टू ऑल पे क्लिक कर दीजिए तो सभी slide से आपका slide का नंबर रिमूव हो जाएगा।